जय माता दी दोस्तों, आप देख रहे हैं asardar totke. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसे चमत्कारी उपाय के बारे में बताएंगे जिसका प्रयोग करके आप अपने सभी तरह के दुखों और परेशानियों से छुटकारा पा सकते हैं और मां लक्ष्मी आपकी झोली खुशियों से भर देगी, जिससे जीवन में आपको कभी निराशा हाथ नहीं आएगी। दोस्तों, 21 जून रविवार को Surya Grahan लग रहा है। यह ग्रहण बहुत चर्चाओं में है। देश व दुनिया में लोगों, वैज्ञानिकों, शिक्षकों, बच्चों और खगोल शास्त्रियों और ज्योतिषों की निगाहें इस ग्रहण की ओर लगी हुई हैं। इसे लेकर अलग-अलग मत हैं, विचार हैं, लेकिन सभी इसे दुर्लभ और अत्यंत महत्वपूर्ण घटना बता रहे हैं। दोस्तों, अभी कुछ दिन पहले 5 जून को चंद्र ग्रहण लगा और अब आने वाले 21 जून को एक और ग्रहण की घटना होने वाली है और यह होगा Surya Grahan. दोस्तों, 15 दिन के बाद ही यह दूसरा ग्रहण लगने वाला है, इसलिए इसको लेकर तरह-तरह के ख्याल मन में आते हैं। दोस्तों, हम आपको एक आज ऐसा उपाय बताने वाले हैं जिसको प्रयोग करने से आपके सभी तरह के बिगड़े काम बन जाएंगे, आपको जीवन में कभी निराशा नहीं आएगी। अब आपको बताते हैं कि ये काम आपने करना कब है। दोस्तों, Surya Grahan का आरंभ 21 जून की सुबह दस बजकर बयालीस मिनट पर होगा और इसका सूतक 20 जून की रात 10 बजे से आरंभ होगा। ग्रहण का मध्य बारह बजकर चौबीस मिनट पर होगा और इसका मोक्ष दो बजकर सात मिनट पर होगा। यानी जो ग्रहण की कुल अवधि है वो 3 घंटे 25 मिनट की होगी। लेकिन आज जो उपाय हम आपको बताएंगे उसका प्रयोग आपने ग्रहण का सूतक काल लगने से पहले करना है, यानी 20 जून की रात 10 बजे से पहले आपने इस उपाय को अपनाना है। अब जानते हैं कि उपाय है क्या। दोस्तों, आपने एक कटोरी धनिया लेना है, साबुत धनिया, और उस धनिया को आपने एक कपड़े में, सफेद कपड़े में बांध कर रखना है। और जो सफेद कपड़ा होना चाहिए वो बिल्कुल नया होना चाहिए, बिल्कुल कोरा, यानी यूज किया हुआ नहीं होना चाहिए। अब आपने उस कपड़े में इस धनिये को डालना है और ऊपर से बांध देना है उसको, और बांधना है आपको कलावा से। और बांधने के बाद इसको आपने मंदिर में रखकर इसकी पूजा करनी है। माँ लक्ष्मी की आप पूजा करें 21 बार, मंत्र का जाप करें माँ लक्ष्मी के। और इसके बाद आपने इस बंधे हुए धनिये को अपनी तिजोरी में रख देना है और तिजोरी में आपको रखना है ग्रहण खत्म होने तक। जब ग्रहण खत्म हो जाए तब आप इसको अपनी तिजोरी से निकालें और चलते पानी में बहा दें। और दोस्तों, यदि आप ऐसा करेंगे तो जैसे ही आप इस धनिये को पानी में बहाएंगे तो समझ लो आपकी सारी दुख परेशानियों का अंत हो जाएगा। वैसे ही आपको जीवन में उसके बाद किसी भी तरह की धन की तंगी और किसी भी तरह की परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा। आपके सभी तरह के बिगड़े काम बन जाएंगे। आप जिस काम के बारे में सोचेंगे वो काम हो जाएगा। दोस्तों, इतना चमत्कारिक रिजल्ट है इस उपाय का। दोस्तों, इस वीडियो को अधिक से अधिक फैला दो ताकि सभी मेरे भाई इस उपाय को करें और अपने लिए फायदा उठाएं। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आते रहे। धन्यवाद दोस्तों।